अगर कुछ ही रुपए में हमारी महँगी वाली ट्रीटमेंट घर पे हो जाए तो हमें बहुत ही अच्छा लगेगा। जैसे कि हमारे हाथ, पैर काला होना, कोहनी, घुटना सब कुछ काला होना, अंडर आर्म और गर्दन के पीछे आगे मुँह के ऊपर बिल्कुल काला परत हो जाना। ये देखिए इस तरह से हमारी मुँह हो जाती है। तो दोस्तों चलिए घर पे आज कुछ ही रुपए में कुछ ही सामान से हम बिल्कुल केमिकल फ्री हमारे घर पे करते हैं। हमारे हाथ, पैर, चेहरे को बिल्कुल चमकाते हैं और इसको अच्छे से एक्सफोलिएट करते हैं। इस तरह से गंदगी और डर्ट को हम निकालते हैं। इस तरह से घर पे हम बिल्कुल बिना केमिकल के हम यहाँ पे घर पे करेंगे, कोई केमिकल हमें इस्तेमाल नहीं करना है। और एक और एक बात है दोस्तों, बिल्कुल पैसा खर्चा नहीं है, जो भी हमारे घर पे अवेलेबल है उसी से हम हमारे सब कुछ चमका सकते हैं, वो भी बहुत ही कम खर्चों में। तो चलिए देखते हैं आज के हमारे बहुत ही यूजफुल रेमेडी जो सबको बहुत पसंद आएगी। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, पहले चलिए यहाँ पे एक टमाटर लेते हैं, जो कि हर किचन में टमाटर अवेलेबल होती है, सब्जी में बहुत ही अच्छी वाली सब्जी होती है। टमाटर देख के आप थोड़ा लीजिए, इस तरह की गोल वाले टमाटर लीजिए, लंबाई वाले टमाटर ना लीजिए। इस तरह से गोल वाले जो टमाटर होती है, ये टमाटर अच्छी होती है हमारी स्किन के लिए। देसी वाले टमाटर बिल्कुल आप मत लीजिए। तो यहाँ पे एक टमाटर को हम दो पीसेस में इस तरह से काटेंगे, दो भाग में। एक भाग का काम हम पहले करेंगे और दूसरी भाग को हम रखते हैं, इसकी काम भी हमें करेंगे। तो पहले क्या करते हैं दोस्तों, हम एक चाकू लेते हैं, चाकू से टमाटर को इस तरह से काट लेते हैं। टमाटर के ऊपर से हम इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में, जैसे छोटे छोटे टुकड़ों में हम यहाँ पे टमाटर को काट लेते हैं। जो टमाटर की यहाँ पे जो रस होती है, ये रस इस तरह से बाहर थोड़ा आना चाहिए और ये टमाटर बिल्कुल ऐसी ही रहनी चाहिए। तो हमें कुछ ही सामान चाहिए जो हमारे किचन में अवेलेबल होती है। हम यहाँ पे थोड़ी सी हल्दी डालते, कोशिश कीजिए कि जो हमारी ये ट्राइबल वाली हल्दी अब लेते हैं आप तो बहुत ही अच्छी है हमारी स्किन के लिए स्पेशली। और यहाँ पे हम थोड़ा सा चीनी लेते हैं, चीनी हमारी किचन में हमें बहुत ही आसानी से मिल जाएगी। तो यहाँ पे ये दोनों चीज हम यहाँ मिलाने के बाद लेते हैं कोलगेट टूथपेस्ट। कोलगेट टूथपेस्ट बहुत ही अच्छी होती है हमारी स्किन की डर्ट को निकालने के लिए, क्लीनिंग करने के लिए। लेकिन कोलगेट टूथपेस्ट आप कहाँ पे लेंगे दोस्तों, अपनी हाथ और पैर पे इस्तेमाल करेंगे, बिल्कुल अपनी फेस पे इसको इस्तेमाल मत कीजिए। तो हमने यहाँ पे जो चीनी डाला है इसकी काम भी बहुत ही अच्छा है। तीनों चीजों को हम इस टमाटर के ऊपर अच्छे से मिक्स करते हैं। टमाटर की जो जूस है ये तीनों चीजों में अच्छे से घुल मिल जाए, आपको इतना बढ़िया रिजल्ट मिलेगी, आप यकीन नहीं कर सकते। और हो सके तो इसके ऊपर थोड़ी आप गुलाब का जल, नहीं तो गुलाब की क्लींजर है, टोनर है, थोड़ा यहाँ पे डाल दीजिए, बस उतना ही काम है। तो चलिए पहले मैं एक हाथ पे लगा के दिखाती हूँ। ये हमारे हाथ और पैर की ट्रीटमेंट है, ये बिल्कुल फेस की ट्रीटमेंट नहीं है। आप ये टमाटर को बीच बीच में इस तरह से निचोड़िए, देखिए टमाटर की रस कितनी अच्छे से ऊपर आ रहा है। तो ये रस के साथ ये जो हमने जो पेस्ट बनाई, जो हमने सोल्यूशन बनाइए, अच्छे से हमारी स्किन एक्सफोलिएट करे, यानी कि जो हमने चीनी डाला है, हमारी स्किन को अच्छे से रब करेगी, यानी कि अच्छे से स्क्रबिंग करती है। आप 10 मिनट इस तरह से घिसिए अपने हाथ और पैर को, इस तरह से टमाटर की जूस को अच्छे से निकालिए, निचोड़ निचोड़ के, और इसको अच्छे से आप सर्कुलर मोशन में अच्छे से करके आप अपनी स्किन को 10 मिनट 15 मिनट के लिए इसको अच्छे से कीजिए। जो गंदगी मैला जो हमारी स्किन के पोर्स के अंदर रहती है, ये सारे धीरे धीरे बाहर निकल के आती है। बाहर आने के बाद हमारी स्किन की पोर्स खुल जाती है और इसके अंदर से जो गंदगी है छोटे छोटे गंदगी है, वो निकल के बाहर आती है। आने के बाद क्या होगा तो इस तरह से आप घिसने के बाद ये धीरे धीरे जो हमने चीनी डाला है, ये चीनी अच्छे से ये गंदगी को निकाल दे। देखिए हमारे टमाटर पूरा खत्म हो गई। फिर चलते हम इसको धोने की प्रोसेस में। आपके सामने मैं दिखा रही हूँ। तो देखिए हमने आपके सामने 10-15 मिनट हमने अपन अपनी स्किन को दे के अच्छे से हमने टमाटर से मसाज कर ली, जो घर पे जो रेमेडी बना के। तो अब देखिए ये हमारी जो त्वचा होती है, इस हाथ और पैर की त्वचा मुंह की त्वचा से थोड़ा डिफरेंट होती है, थोड़ा सा अलग होता है, थोड़ा सा सख्त होता है। तो अभी देखिए हमारी त्वचा कैसे दिखने लगी, आपके सामने तो दिखा रही हूँ देखिए। और हाँ, हफ्ते में 3 से 4 बार कम से कम आप कीजिए, 10 मिनट काम कर दीजिए अपनी स्किन के ऊपर। तो देखिए आपकी स्किन की गंदगी डर्ट निकल गई। ये तो हो गई पहली वाली प्रोसेस। दूसरी वाली प्रोसेस चलिए हम देखते हैं हमारी फेस के लिए। जो हम दूसरी वाले टमाटर हमने आधा वाला रखा था, उसी टमाटर को लेंगे और हमारी फेस पे यहाँ इसको अप्लाई करेंगे। लेकिन इसमें हम थोड़ा अलग वाली चीज मिलाएंगे जो हमारी फेस को बहुत ही अच्छी ग्लो देती है, निखार देती है। इस तरह से टमाटर को काट लीजिए, जैसे हमने पहले वाले टमाटर को काटा था, इसका रस थोड़ा बाहर आ जानी चाहिए। 10-15 मिनट में ये काम हमारी हो जाएगी। टमाटर लाल होती है और टमाटर की जूस बहुत ही अच्छी होती है हमारी स्किन के लिए। तो यहाँ पे लेते हैं हम गेहूं के आटा। गेहूं के आटा की जगह आप बेसन ले सकते हैं, लेकिन सबसे बढ़िया काम ये गेहूं के आटा करता है। और यहाँ पे देखिए गेहूं के आटे के साथ थोड़ी सी हम चावल के आटा मिलाते हैं। चावल के आटा क्यों मिलाते हैं, बहुत ही जरूरी है हमारी स्किन के लिए। और यहाँ पे थोड़ी सी हम ग्लिसरीन डालते हैं। ग्लिसरीन जो होती है हमारी स्किन में एक चमक लाती है। और चावल के आटा जो हमने डाला है ये थोड़ी स्क्रबिंग करेगी हमारी स्किन की जो डर्ट है, जो पोर्स के अंदर डर्ट रहती है उसको निकालेगी। और इसमें थोड़ी गुलाब जल नहीं तो क्लींजर आप सेम प्रोसेस में डाल दीजिए। तो हो गया हमारा स्किन के लिए ये बहुत ही अच्छी वाली ये रेमेडी है। और इसके साथ हम लोग डालते हैं यहाँ पे पिंच भर हल्दी, जो चुटकी भर हल्दी डालते हैं। किचन की हल्दी बिल्कुल मत लीजिए, यहाँ पे जो देसी वाली हल्दी होती है, कच्चा हल्दी होती है, कस्तूरी हल्दी होती है, कुछ भी हो आप ले सकते हैं।
तो तीन चार चीज़ों को हम यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लिया। टमाटर जूस के साथ ये सारे चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गए। देखिए, वही टमाटर हम लेंगे हमारी स्किन के ऊपर, इसको अच्छे से हम इसको धीरे धीरे करके मसाज करेंगे। ये दूसरी वाली प्रोसेस है जो हमारी स्किन के लिए। तो मैं दूसरे हाथ पे आपको दिखा रही हूँ, आप थोड़ा धीरे धीरे कीजिए क्योंकि स्किन की मामला है, हमारे फेस की मामला है। और धीरे धीरे आप, मैं हाथ में दिखा रही हूँ, थोड़ी जल्दी कर रही हूँ, वीडियो तो है ये, लेकिन आप अगर स्किन पे कर रहे हैं 10 से 15 मिनट आपके स्किन के ऊपर सर्कुलर मोशन में आप कीजिए। जितनी भी गंदगी होती है ना, ये चावल की जो आटा है, ये को क्या करेगा, हमारी जो काला धब्बा होती है हमारे चमड़ी के ऊपर यानी कि हमारी स्किन के ऊपर, ये धीरे धीरे इसको कम करेगी और हमारी पोर्स से जो काला दाग होती है वो निकाल देगी, पोर्स के अंदर जो गंदगी होती है उसको भी निकाल देगी। तो इस तरह से हमारी स्किन की काम भी हो गई जो हमारे चेहरे की काम। धीरे धीरे हम टमाटर को निचोड़ निचोड़ के इसको धीरे धीरे करके हमारे मुंह के ऊपर रब करेंगे। धीरे धीरे करना क्योंकि हमने चावल का आटा डाला था, ज्यादा रगड़ के मत कीजिए, नहीं तो मुंह में लाल भी हो सकता है, हमारी स्किन लाल हो सकती है क्योंकि हमारी स्किन सेंसिटिव होती है। तो कितने रुपए में हमारा काम हो गया, एक टमाटर और छोटे छोटे जो चीजें हमारी घर पे होती है, इस तरह से आप अपनी स्किन को ना तीन चार बार हफ्ते में कर लीजिए, आपकी चमक इतनी जो त्वचा में चमक आ जाएगी। और हाँ दोस्तों, टमाटर खत्म होने तक धीरे धीरे आप अपनी स्किन में अच्छे से मसाज कीजिए। तो हो गए ना दोस्तों। देखिए, रंग जो होती है वो प्रकृति की देन होती है, उससे हम कुछ भी नहीं कर सकते। और हाँ, उस रंग को हम निखार सकते हैं, भगवान की जो देन है हम उसको बदल नहीं सकते, लेकिन इसको निखार सकते हैं, अपनी त्वचा को हम स्वस्थ रख सकते हैं और बहुत ही यंग रह सकते हैं। जैसे 50 के उम्र में हम 25 दिख सकते हैं क्योंकि हम अपनी स्किन को अच्छे से देखभाल करते हैं। अपने हाथ, पैर, मुंह, स्किन को, त्वचा को अच्छे से देखभाल करेंगे तो वो स्वस्थ रहेंगे, jhurriyan जल्दी नहीं आएगी, कालापन, दाग धब्बे कुछ भी नहीं आती है। थोड़ा थोड़ा ट्रीटमेंट आप घर पे कीजिए, आधा घंटा तो बिल्कुल नहीं देना है, 10 से 15 मिनट हफ्ते में दीजिए, हफ्ते में 3-4 बार कर लीजिए, आपकी त्वचा तो खिलखिलाने लगेगी। तो कैसा लगा ये वीडियो प्लीज कमेंट बताइए। और हाँ दोस्तों, आप कहाँ से देख रहे हैं प्लीज अपनी नाम और शहर कमेंट में डालिए ताकि मुझे अच्छा लगे कि मेरी वीडियो कहाँ तक पहुँच रही है और कितने लोग हेल्पफुल हो रहे हैं। ये आपको बहुत ही मदद मिलेगी। तो चलिए मिलते हैं कल की वीडियो में, तब तक के लिए इतना ही, धन्यवाद।